नमस्कार दोस्तों हक इनकरेस आफटेक की कॉंसेप्ट क्लिरेंस अप्रोच में मैं जी कृष्णा चोहन आपका स्वागत करता हूँ और आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है स्विच स्टेटमेंट और उसकी एक्स्प्लेनिशन तो चली शुरू करते हैं स्विच स्टेटमेंट का टास्क क्या है तो स्टेटमेंट हमारा क्या काम करता है कि multiple codes में से एक code को select करके उसको execute करता है यह बिलकुल elseflatter की तरह है बट elseflatter में और switch statement में difference यह है कि elseflatter में वो particular सारे cases को पहले test करेगा condition को test करेगा उसके बाद decide करेगा कि कौन सा code block आपको execute करना है और switch में वो particular उस case पर switch कर जाएगा है जिस पर switch करने के लिए user बोलेगा तो यह है हमारा switch statement और इसके declaration के भी कुछ rule and regulations है तो आएए इन rules को देखते हैं कि किस किस तरह से हम switch statement को declare कर सकते हैं तो सबसे पहली बात तो जो भी हमारा switch होगा वो उसके expression या तो integer type का होगा और जो case की value होगी वो भी आपके integer या character constant ही होगी और जो case की value होगी वो case की value भी आप switch statement के अंदर ही use कर सकते हैं और अगर आपने switch statement के पहले से भी programs देखे होगा तो आपने देखा होगा उसमें हर case के बाद एक break लगा रहता है नए case के start होने से पहले तो उस break का क्या use है कि वो particular terminate कर जाता है और जब मैं आपको jumping statement से बताऊंगा तो मैं break को आपको और अच्छे से explain करूंगा so guys अगर आपने बना break statement के switch statement का use करते होगे कोई program बनाया है तो क्या होगा कि particular उस case को तो run करेगा ही कि उस case को run करने के साथ साथ वो आगे के सभी cases को run कर देगा जबकि यह तो एक faulty program हो जाएगा तो इस वजह सा हमारा break लगाना switch में बहुत जाद़ जरूरी है नहीं तो हमारा switch statement यहाँ पर fail हो जाएगा और यह switch statement का प्रोग्राम किस तरह से बनाए जाएगा किस तरह से switch statement काम करता है यह सभी मैं आपको अभी इसी वीडियो में कुछ ही दिर में बता हूँगा पर उससे पहले हम जानते है switch statement का syntax तो switch statement के syntax के लिए हम सबसे पहले लिखते है switch और ब्रैकेट में लिखते है expression n numbers of case ले सकते है और अगर कोई भी case यहाँ पर आपका valid नहीं होता है तो उस condition में क्या होता है कि जो आपका default होता है default work करता है कि आपका कोई साभी case match नहीं हुआ है तो आप default में जो भी print कराएंगे या फिर जो भी task perform कराएंगे जो भी code block आपने लिखाए default में execution के लिए तो वो execute होगा तो यह syntax था आपका switch statement का so friends flowchart भी इसका काफी simple है आप देख सकते हैं आपर case 1 case 2 case 3 dot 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 case n यानि कि number of n हो सकते हैं cases true होने पर statement run करेगा और false होने पर वो भी आगले case को test करेगा कि यह case क्या वही है जो user ने दिया है ठीक है और finally क्या होगा terminate हो जाएगा तो यह flowchart था हमारा switch statement का अब देखते है valid and invalid कि भाई कौन सा switch valid है और कौन सा switch invalid है अगर हम लिखते है switch x that mean x is any value or any variable which value is user defined और predefined तो switch x greater than or less than और इसमें हम addition कर सकते है switch a plus b minus 2 इस तरह से switch में कोई function दे सकते हैं तो यह सब भी हमारे valid होंगे बट अगर हम बात करते हैं switch f float या फिर switch x plus 2.5 यानि कि floating number को हम यह आपर add कर आ रहे हैं तो यह सब हमारे invalid switch के अंदर आते हैं और अगर हम cases देखते हैं कौन-कौन से valid है तो valid case में हम लिख सकते हैं case को numeric में जैसे case 3 और alpha में लिख सकते हैं यानि कि characters में जैसे case a addition less than greater than इनको भी यूज कर सकते हैं और case यहाँ पर character x is greater than character y और अगर हम invalid case की बात करें तो case floating point any number जैसे case 2.5 या फिर case x या फिर case x plus 2 या फिर case 1,2,3 यह सब हमारे invalid case तो आइए चलते हैं और एक example देखते हैं switch का जिससे कि यह सारे concept हमारे clear हो सके हैं So friends, यहाँ पर मैं C का program बना रहा हूँ और यह C का program बिलकुल वैसा ही है जैसा lcflatter का था बट जो आपका input और output वहाँ पर थे lcflatter वाले program में वही input और output हमारे इस program होगे बस हमारा logic change है वहाँ पर हमने lcflatter यूज किया था local variable ले लिया है अब मैं यूजर से value ले रहा हूँ तो यूजर से मैंने बोल दिया enter number और उस number को मैंने इस number में scan करा लिया जो कि integer type का है जिसका format है specifier रहा है अब मैंने यहाँ पर switch लगाया switch expression जैसे मैंने आपको पहले बताया था switch और यहाँ पर number लिखा है यह number वही expression है जो भी user देगा ठीक है और फिर यहाँ पर case देता हूँ जैसे मैंने case दिया 10 यानि user अगर enter कर रहा है 10 तो क्या होगा तो print हो जाएगा number is equal to 10 इसी तरह से मैंने यहाँ ब्रेक लगाया यह number is equal to 100 और finally मैंने default लगा दिया default में मैंने लग दिया number is not equal to 10, 50 & 100 यानि कि अगर 10, 50 & 100 के सिवा कोई और दूसरा number लिखता है user तो लिखा जाएगा number is not equal to 10, 50 & 100 और अगर user देता है number 10, 50 & 100 मैंसा कोई तो बता देगा number is equal to this one number is equal to 10, number is equal to 50 तो चलिए इसको get.ch लगा कर प्रोग्राम को terminate कर देते हैं और फिर देखते हैं इस प्रोग्राम को compile और run करके कि किस तरह से काम करता है तो सबसे पहले हम compile करते है compilation time पर यह zero error बता रहा है अब इस प्रोग्राम को मैं run करता हूँ तो देखिए प्रोग्राम करने पर पूछ रहा है enter a number, अगर मैं number देता हूँ 33 तो बता रहा है number is not equal to 10,50,100 और अगर मैं इसी प्रोग्राम को दुबारा से run करता हूँ तो यहां पर अगर मैं number देता हूँ 100 तो बता देगा number is equal to 100 तो यही था हमारे स्विच का प्रोग्राम सो फ्रेंड्स आपने कभी ना कभी तो customer के रहे को phone किया ही होगा जब वो पूछता है कि Hindi के लिए एक dial करें और English के लिए दो dial करें आप एक dial कर देता है Hindi के लिए और you can dial two for English तो यहां पर यह switch कर रहा है Hindi और English में और इसके बाद क्या करता है इसके बाद यह करता है Hindi के लिए एक अलग switch होता है complete और English के लिए एक अलग switch होता है complete यानि कि switch के अंदर एक switch nested switch जिसकी बाद हम अगले वीडियो lecture में करने वाले हैं तो यह भी हमारा switch के थुरू बना हुआ है पैसे निकालने के लिए तो वहाँ पर लिखा रहता है कि ट्रांजेक्शन के लिए यह प्रेस कीजिए इसके लिए यह प्रेस कीजिए तो आप जो भी प्रेस करते हैं उसके अखॉर्डिंगी तो आपका transaction होता है तो वह particular आपके उस case पर switch होता है जिस case को आप select करते हैं यह कुछ real life example हो सकते हैं switch के अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज आप hit like कीजिए आप इस वीडियो को share भी कर सकते हैं अपने friends के साथ आप इस channel को subscribe भी कर सकते हैं जिससे कि आपको latest news और latest update की notification मिल सके और आप comment करके आपसे कोई doubt पूछ सकते हैं अगर आपको इस video lecture से related कोई doubt हो so friends यह मैं थाजी कृष्णा चाहन thanks for watch this video